आपके पास vivo v29 है, 29e, 29 pro कोई भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप screen recording kaise कर सकते हैं अपने फ़ोन में, वो भी साउंड के साथ। तो यहाँ पे screen recording के लिए आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो screen recording का एक ऐसे छोटा सा आइकन देखने को मिल जाएगा। ये शॉर्टकट है तो आप इस पर क्लिक करके रखेंगे तो यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन ओपन हो जाएगा। टच अगर आपको चाहिए screen recording में तो आप इसे ऑन रखेंगे। रिकॉर्ड साउंड पे क्लिक करके आप ये वाला ऑप्शन यूज़ करेंगे तो आपका microphone और सिस्टम का जो साउंड होता है, फ़ोन से निकलने वाला साउंड, वो दोनों रिकॉर्ड होगा। अगर आपको सिर्फ सिस्टम का चाहिए तो इसे ऑन कर लेंगे, सिर्फ microphone चाहिए तो इसे ऑन कर लेंगे। अगर आपको म्यूट रिकॉर्डिंग करनी है तो नन कर देंगे, ठीक है। ये चार पांच ऑप्शन है, क्लिक कर लेंगे। इमेज क्वालिटी आपको हाई रखनी है, मीडियम रखनी है या लो रखनी है, ये देख लेंगे। इसके बाद यहाँ पे इसको ऑन रखेंगे तो आपका यह do not disturb enable हो जाएगा। जब आप रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो उस टाइम पे ना तो कॉल आएगी आपके स्क्रीन पे, ना ही कोई भी पॉपअप आएगा मैसेज वगैरह का, ठीक है। ये आप देख लेंगे। बाकी screen recording स्टार्ट करनी है तो आप यहाँ से भी क्लिक करके स्टार्ट कर सकते हैं। ये, ये रही screen recording की, अ, ये पॉज बटन है, ये प्ले बटन है, और यहाँ पे क्लिक करेंगे तो सेव हो जाएगा। बाकी ना अगर नॉर्मली screen recording करनी है तो आप इस पर एक बार टच करेंगे तो भी आपकी रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। और यहाँ पे रेड कलर की screen recording आपको शो कर रही होगी स्टेटस बार में, ऐसे सेव कर लेंगे। screen recording हो चुकी है, देख सकते हैं वो रेड कलर का जो आ रहा था ना आइकन रिमूव हो गया है। अब यहाँ पे आप जाएंगे इस पे, तो जो भी आपकी screen recording है इसको प्ले कर लेंगे।
ये ये screen recording की ये है।
तो ऐसे करके साउंड के साथ आप screen recording कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।